हमसे ना कोई कांटेक्ट किया है, ना हमसे किसी ने कहा है, ना किसी कांग्रेस ने कहा है, ना Tejashwi Yadav जी ने Phone किया है। क्या Tejashwi Yadav जी का लीडर हैं, यदि वो बढ़ना चाहते हैं तो Tejashwi Yadav जी और कांग्रेस के नेता कोई हमको दिल्ली से बोलेंगे ना। हम अपने साथियों से राय कर रहे हैं, हमारे साथियों की राय बहुत, और हमारे साथी बहुत असमंजस में है, तकलीफ़ में है। उनको लग रहा है कि ऐसा चुनाव में हम लोग क्या करें। मतलब एक होता है ना कि चलो भाई भूल हुई, किसी चीज़ों की हम भूल करते हैं, तो वो उनको नहीं है, इसलिए मैं उनमें रहता ही नहीं हूँ, मैं एकदम इंटरेस्ट ही नहीं लेता।
कोई मतलब नहीं।
नहीं, एकदम इंटरेस्ट नहीं, वो क्या करते हैं क्या नहीं करेंगे उसमें कोई इंटरेस्ट नहीं लेते हैं। एक साल का चुनाव है, अब वो कह रहे हैं कि इस विधायक का टिकट काटेंगे। भैया जब आप अभी ही बोल देंगे तो आपके विधायक जदयू के टच में रहेंगे, अभी बोलने से क्या फ़ायदा। मरते दम तक हम तो पीएम से भी मिलेंगे, हम तो पहले होम मिनिस्टर और पीएम से मिलने का प्रयास करेंगे, एकदम मिलेंगे और बोलेंगे हमको विशेष राज्य का दर्जा चाहिए, आप दीजिए।
प्राइम मिनिस्टर साहब मिलेंगे, नमस्कार, मेरा नाम आलोक है, आप Live Cities देख रहे हैं। हमारे साथ पूर्णिया के सांसद पप्पू यादव हैं। अब तो पूर्णिया में उपचुनाव हो रहा है रुपौली सीट पर, जहां से बीमा भारती थी। बीमा भारती जो आपके सामने चुनाव लड़ी, लगभग साढ़े पाँच लाख वोट से चुनाव हार गई। क्या कहेंगे, बीमा भारती अब चुनावी मैदान में है?
देखिए मैं मैं कल क्या हुआ नहीं हुआ मैं ना उसमें इंटरेस्ट लेता हूँ, ना मुझे याद रहते हैं।
आप वो बात भूल आप वो बात भूल गए कि Tejashwi Yadav ने कहा था कि अगर आप इंडिया को वोट नहीं दे रहे हैं तो एनडीए को वोट दीजिए, बात साफ।
मेरा देखिए देखिए वो वो बहुत बड़ी दुर्घटना थी और वो इस देश को नुकसान कर गया। आज राहुल गांधी प्राइम मिनिस्टर होते हैं, बारह बारह सीट पर इसका असर होना, इतने इतने चीज़ों पर आज ये हालात परिस्थिति पैदा हुई। आ, मैं उसको याद नहीं करना चाहता हूँ, डर जाता हूँ। आज भी मेरे मन में ऐसा है कि हो क्या गया, जबकि ये स्थिति ना अररिया की थी, मधेपुरा, सुपौल, झंझारपुर, मुझे लग नहीं रहा था कि ये सीट इंडिया गठबंधन कभी हार सकती है।
आप Tejashwi Yadav को उस भाषण को सुनकर डर जाते हैं?
भैया उनका आज भी मैं दिल से कहता हूँ, वो जो जिस तरीके से आज भी आ, उनके भीतर किसी भी तरह का मन में मतलब एक होता है ना कि चलो भाई भूल हुई, किसी चीज़ों की हम भूल करते हैं, तो वो उनको नहीं है, इसलिए मैं उनमें रहता ही नहीं हूँ, मैं एकदम इंटरेस्ट ही नहीं लेता।
कोई मतलब नहीं।
नहीं, एकदम इंटरेस्ट नहीं, वो क्या करते हैं क्या नहीं करेंगे उस पर कोई इंटरेस्ट नहीं लेते हैं। आ, हमारा लक्ष्य है बिल्कुल कांग्रेस कैसे मजबूत हो, और कांग्रेस का कोई उम्मीदवार वहाँ है नहीं, और हम सीपीआई के साथ थे, हमको लगा कि सीपीआई के साथ खड़ा होने की ज़रूरत है। सीपीआई के यदि होता तो पूरी ताकत के साथ खड़े होते। हम अपने साथियों से राय कर रहे हैं, हमारे साथियों की राय बहुत, और हमारे साथी बहुत असमंजस में है, तकलीफ़ में है। उनको लग रहा है कि ऐसा चुनाव में हम लोग क्या करें जहाँ कुछ भी नहीं है। तीन तेरह तेरह कैंडिडेट हैं, लेकिन आम लोगों की कोई फीलिंग नहीं है, आम लोगों के लिए कोई लेना देना नहीं। ऐसी राजनीति में पप्पू यादव, आप खुद सोचिए ना कि मेरे लिए क्या बनता है। मैं तो अपने साथियों पर छोड़ूंगा, मैं हर कीमत पर अपने साथियों की राय पर छोड़ूंगा।
नहीं, क्योंकि अगर पप्पू यादव महागठबंधन के जोर नहीं लगाएंगे तो वहाँ जेडीयू की फिर जीत हो जाएगी।
देखिए, मैं महागठबंधन या किसी के बारे में अभी नहीं बात कर सकता हूँ। हमसे ना कोई कंटेक्ट किया है, ना हमसे किसी ने कहा है, ना किसी कांग्रेस ने कहा है, ना Tejashwi Yadav जी ने Phone किया है। तो क्या Tejashwi Yadav जी का लीडर हैं, यदि वो बढ़ना चाहते हैं तो Tejashwi Yadav जी और कांग्रेस के नेता कोई हमको दिल्ली से बोलेंगे ना, राष्ट्रीय अध्यक्ष जी या जनरल सेक्रेटरी की भाई महागठबंधन का है, हम लोग का सपोर्ट है, तो हमको किसी ने कहा नहीं। और मेरा वो लोकसभा क्षेत्र है और जो परिस्थितियां हैं उसमें वर्कर की भावनाओं का ख्याल रखना मेरे लिए बहुत महत्वपूर्ण हो जाता है। तो हम, मुझे लगता है कि मुझको सारे वर्कर के भावनाओं का ही आदर वहाँ करना पड़ेगा। और जनता छः महीना, आठ महीना, एक साल का चुनाव है, ऐसी परिस्थिति में मैं मुझ मैं अपने वर्कर से अलग नहीं होऊंगा। वर्क नहीं, वर्कर को नहीं छोड़ेंगे।
वर्कर को नहीं छोड़ेंगे।
लेकिन मुझे लगता है कि Lalu Yadav जी और Tejashwi Yadav जी यदि टिकट दिए हैं तो सोच के दिए होंगे, मुझे उस पर कोई आपत्ति नहीं है। तो निश्चित रूप से तेजस
सत्ताईस हजार वोट लाकर क्या विधानसभा जीता जा सकता है?
भैया, वो तो Tejashwi Yadav जी, Lalu Yadav जी सोचेंगे ना, उस पर मेरी सोच, मैं उनके दल का प्रवक्ता नहीं हूँ ना, वो उनको सोचना है और उनको आगे बढ़ना है। अब वो जिस जैसे एक साल का चुनाव है, अब वो कह रहे हैं कि इस विधायक का टिकट काटेंगे। भैया, जब आप अभी ही बोल देंगे तो आपके विधायक जदयू के टच में रहेंगे, अभी बोलने से क्या फ़ायदा? आपको जो काटना है, मारना है, आप काटिए, कोई दिक्कत नहीं है। अभी तो कम से कम नहीं बोलिए। अभी तो एक साल कल के दिन हो सकता है आपको सरकार बनाने का मौका मिल जाए, तो आपके विधायकों में दुविधा रहेगी। तो ये तो उनको सोचना है, मुझे नहीं सोचना है।
एक सवाल,
मुझे Lalu Yadav जी ने और तेजस्वी जी ने और कांग्रेस ने कोई बात नहीं कही।
एक अंतिम सवाल है, आज से आप पार्लियामेंट जा रहे हैं, आपको सांसद बनाया है पूर्णिया की जनता ने, बिहार के लोगों ने, क्या उम्मीद करें इस बार?
बस उम्मीद करिए, नेट्स है, नेट है, बोलेंगे नहीं, लड़ेंगे, आर पार लड़ेंगे।
नीट की परीक्षा पर बोलेंगे वहाँ?
ये जो आरक्षण ख़त्म किया गया हाई कोर्ट के द्वारा, ये सवाल उठेगा। जो लगातार एग्जामिनेशन में आज 20 सालों से, 25-30 सालों के से लगभग लगातार हर एग्जामिनेशन का रिजल्ट पहले ही क्वेश्चन आउट हो जाता है। अब नीट का सवाल नहीं है, नेट का सवाल नहीं है, अब कोई ऐसा एग्जामिनेशन है ही नहीं जिसका क्वेश्चन पेपर लीक नहीं होता है। तो क्या ये देश कंप्लीट रूप से आ, बच्चों के भविष्य के साथ बीजेपी सरकार या एनडीए की सरकार गंभीर नहीं है।
सीबीआई को जांच सौंप तो दी है,
भैया सीबीआई को जांच सौंप दिए आपने, नेट का एग्जामिनेशन कैंसिल किया और सीबीआई को जांच सौंप दिए नीट में, का है?
हाँ।
दूसरी बात मैं आपसे जानना चाहता हूँ कि आप एग्जामिनेशन कैंसिल क्यों नहीं कर रहे हैं, ये हमको बताइए। और प्राइवेट एनजीओ को आप ख़त्म क्यों नहीं कर रहे हैं? क्यों आप प्राइवेट एनजीओ के द्वारा कंडक्ट कीजिएगा एग्जामिनेशन या क्वेश्चन या रिजल्ट किसी भी तरह का? आप आप एक एक नई कमेटी और एक नया एग्जामिनेशन के लिए एक नया टूल्स पैदा क्यों नहीं करते हैं आप? तो इसीलिए यह भी मुद्दा बहुत बड़ा है। विशेष राज का मुद्दा मेरे लिए बहुत बड़ा है, विशेष पैकेज का मुद्दा बहुत बड़ा है। तो विशेष राज सब छोड़ देगा, हम थोड़ेंगे छोड़ेंगे विशेष पैकेज हम थोड़े छोड़ेंगे। मरते दम तक हम तो पीएम से भी मिलेंगे, हम तो पहले होम मिनिस्टर और पीएम से मिलने का प्रयास करेंगे, एकदम मिलेंगे और बोलेंगे हमको विशेष राज का दर्जा चाहिए, आप दीजिए, और विशेष पैकेज कोसी सीमांचल के लिए लेके रहेंगे, चाहे जो भी करना पड़ेगा करेंगे।
प्राइम मिनिस्टर से आप मिलेंगे?
अमित शाह जी मिलेंगे क्यों नहीं भाई, वो सबके होम मिनिस्टर और पीएम है, तो क्या कोसी सीमांचल के नहीं है क्या? छोड़ देंगे क्या? एकदम मिलेंगे और विशेष राज हम नहीं छोड़ने वाले हैं।
तो आपने सुना इस पूरे इंटरव्यू में पप्पू यादव ने क्या कुछ कहा है। देखिए, नीट की जो परीक्षा हुई थी अब उसे रद्द करके री नीट कराने की मांग हो रही है, फिर से परीक्षा ली जाए इसकी बात हो रही है। वहीं रुपौली में जो उपचुनाव होंगे उसको लेकर पप्पू यादव का तेवर काफ़ी गर्म देखने को मिला। देखिए, आपको याद होगा पूर्णिया में जब उपचुनाव थे उस वक्त Tejashwi Yadav ने जाकर पूर्णिया में एक भाषण कर दिया था। तीन दिन वो वहीं रहे थे, उन्होंने लोगों से मुलाकात की थी, फिर भी बीमा भारती की वहाँ जमानत जब्त हो गई, लगभग सत्ताईस हज़ार वोट आए। और अब जब बीमा भारती पूर्णिया से उपचुनाव लड़ रही हैं, आपको बता दें बीमा भारती पहले रुपौली से ही जेडीयू की विधायक थी, उसके बाद जब उन्होंने आरजेडी का दामन थामा तो ये सीट खाली हो गई। अब जब वहाँ उपचुनाव हो रहे हैं तो फिर से आरजेडी ने बीमा भारती को टिकट दिया है। लेकिन बात जब सीपीआई की होती, यानी कि लेफ्ट पार्टी की होती, तो पप्पू यादव ज़रूर साथ देते। लेकिन अब तक लालू प्रसाद यादव हो या Tejashwi Yadav हो, उन्होंने बात नहीं की है, उन्होंने उनसे कुछ कहा नहीं है, ना कांग्रेस के किसी बड़े नेता ने उनसे कुछ कहा है, तो फिर वो साथ कैसे दें? वो अपने किसी भी कीमत पर कार्यकर्ताओं को नहीं छोड़ेंगे, ये बात पप्पू यादव ने कही है हमसे खास बातचीत में। आज से संसद का सत्र शुरू हो रहा है, ऐसे में संसद के सत्र की शुरुआती में ही पप्पू यादव पहले शपथ लेंगे, तमाम जितने बिहार से निर्वाचित सांसद हैं वो शपथ लेंगे। उसके बाद फिर जब प्रक्रिया शुरू होगी तो जाहिर सी बात है इस बार संसद भवन में विपक्ष मजबूत स्थिति में है और नीट के मुद्दे को लेकर, यानी कि जो आ, मेडिकल की प्री एंट्रेंस एग्ज़ाम हुई है, प्री मेडिकल की जो एंट्रेंस एग्ज़ाम हुई है, उसे लेकर विवाद होना तय है। हालांकि सीबीआई को जांच सौंप दी गई है, लेकिन अब देखना होगा कि आगे पप्पू यादव का स्टैंड क्या होता है। लेकिन रुपौली की सीट पर सबकी निगाहें हैं। पप्पू यादव ने जिस तरह से कहा है, साथ तो वो नहीं देंगे इस बार आरजेडी का, क्योंकि पुरानी खींच भी है, उनमें कोई इंटरेस्ट नहीं है। उनमें किन में, जिनमें पप्पू यादव ने कहा Tejashwi Yadav में कोई इंटरेस्ट नहीं है। हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ साथ Facebook पेज भी लाइक करें। धन्यवाद।